कमेंट बॉक्स में आपने पूछा कि नथिंग स्पीक आफ के जगर पर क्या सो कार्ड का इस्तिमाल किया जा सकता है तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम इंपोसंस का आंसर देंगे ताकि आपके डाउट्स केलियर हो सकें तो आएए फ्रेंड्स आज की लेसन की शुरुआत करते हैं फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बिल आइकन को हीट करें ताकि मेरा लेटिस वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके जैसा कि आ अप जानते हैं मैंने कुछ दिनों पहले नधीं स्पीक आफ या या लट इस्पीक आफ के बारे में बताया का इस्वार करते हैं जब हमको कहना हो कि तुम बस नाम के यह चीज हो जैसे तुम बस नाम के एक अध्यापक कहो तो आप कहेंगे या बस नाम का एक पार्टी है तो आप कहेंगे तो फ्रेंड्स आपने वहाँ सिखा कि जब आपको कहिना हो कि किसी चीज में वह वाली बात नहीं है जो उसमें होनी चाहिए तो आप इस condition में nothing speak of या not speak of का इस्तिमाल करेंगे बट comment box में कुछ लोगों ने पूछा कि so card का क्या use है तो मैं आप से कहूंगा फ्रेंड्स कि आप nothing speak of के जगह पर so card का इस्तिमाल कर सकते हैं यानि so card का भी use हम तब करते हैं जब हमको कहना हो कि कोई इंसान नाम मातर का है या बस कहने के लिए है इसका मतलब वह फ्रेंड्स कि तुम बस नाम मातर का एक teacher हो या तुम बस एक कहने के लिए teacher हो तुमारे अंदर teacher वाली कोई बात नहीं है तो फ्रेंड्स इस sentence को आप ऐसे भी कह सकते हैं तो फ्रेंड्स चाहें so-called का इस्तिमाल करें या not speak of या nothing speak of इस situation में इस topic का इस्तिमाल कर सकते हैं आईए फ्रेंड्स कुछ और exampan देखते हैं फ्रेंड्स अगर हम structure की बात करेंगे तो मैं आप से कहूंगा कि आपका structure होगा subject plus linking verb यानि अगर आपके sentence present tense में हैं तो आप is around का इस्तिमाल करेंगे अगर आपके sentences past में हैं तो आप was word का इस्तिमाल करेंगे उसके बाद so-called के साथ आप object का इस्तिमाल करेंगे जैसा कि मैंने यहाँ पर किया हुआ है अगर आपको कहना हो या बस नाम मातर का एक पार्क है या या बस कहने के लिए एक पार्क है तो आप कहेंगे This is a so-called park यानि ये बस कहने के लिए एक पार्क है याँ पर पार्क वाली कोई भी बात नहीं है इस sentence को आप ऐसे भी कह सकते हैं This park is nothing to speak of Friends, अगर आपको कहना हो तुम नाम मातर का एक दोस्त हो या तुम बस कहने के लिए एक दोस्त हो तो आप कहेंगे You are a so-called friend आप इस sentence को ऐसे भी कह सकते हैं You are not a friend, speak of उसी तरीके से अगर आपको कहना हो वो बस एक नाम मातर की wife है तो आप कहेंगे She is a so-called wife यानि वो बस कहने के लिए एक wife है आप चाहें तो इस sentence को ऐसे भी बोल सकते हैं She is not a wife, speak of तो आपको ये बात समय में आ रहा हो कि nothing is speak of के जगह पर आप so-called का इस्तिमाल कर सकते हैं फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में तब तक के लिए बाए